श्री नीरज डांगी ची बहुत बहुत धन्यवाद उप सभापती मौदे मानने सभापती मौदे National Institute of Pharmaceutical Education and Research Sanchodhan Bill 2021 National Institute of Pharmaceutical Education and Research Act 1998 में Sanchodhan का प्रयास है 1998 के Act के अंतरगत पंजाब में राष्ट्रिय फार्मासोटिकल चिक्षार अनुस्वदान संस्थान की स्थापना की गई थी और उसे राष्ट्रिय महतो का संस्थान Institute of National Importance गोशित किया गया था यहाँ बिल बेसिकली छे अन्य नेशनल Institute of Pharmaceutical Education and Research जो की एमदवाद, हाजीपूर, हैदराबाद, कॉलकता, गोहाटी और राइबरीली में इस्तित हैं को राष्ट्य महतो के संस्थान गोशित करता है इसके अतित यहाँ बिल एक काउंसिल की स्थापना का प्रावधान करता है जो की बिल के अंतरगत आने वाले सभी संस्थानों की गतिविदियों के बीच समन्वाइ स्थापित करने के साथ साथ Pharmaceutical शिक्षा और अनुसुदान का विकास हो और मापदन बढ़करा रहा हो यह सुनिशित करता है माननी है सभापती महदे जब हम Medical Science की चर्चा करते हैं तो देश में ही नहीं पूरे विश्व के अंदर Medical Science को Regulate करने का काम फार्मा कंपनिया करती है ऐसे में बड़े दुक्की बात है कि Pharmaceutical Research का कारिया भारत के बजाए अन्य विकास्चील और विक्सित देशों के अंदर ज़्यादा प्रभावी ढंग से निश्पादित हो रहा है अत्य भारत में भी इन Pharmaceutical Education and Research पर अत्यदिक ध्यान देने की आवशकता है यह शंशोदन बिल लाया जाना निश्यत रूप से अत्यंत आवशक है लेकिन इसमें जितनी भी कम्या है उनको दुरुस्त क्या जाना भी आवशक है और इस बिल का सही मायने में देश को लाब मिल सके यह शुनिशित हो मानने निया सभापती मौदे आपके माद्यम से सदन में इस शंशोदन बिल हेतू मेरे कुछ सुझाव में रखना चाहूंगा जिससे इस संशोदन बिल का उद्देश्य सफल हो सके रसायन और उर्वरक पर 27 समिती की 23 रिपोर्ट के अनुसार नाइपर अदीनियम के तहत साथ संस्थानों में सयुक्त वार्षिक इंटेक शमता केवल 1185 है जिसमें 1077 चाहतर है और 185 पिएशडी चातर है हमारे देश की विशाल जन्संक्या को देखते वे नाइपर्स की सयुक्त वार्षिक इंटेक शमता को निश्चित रूप से बढ़ाया जाना चाहिए ताकि अधिक साधिक लोगों को फार्मासिटिकल शिक्षा और रिसर्च का लाब प्राप्थ हो सके भारत को विश्व की फार्मेसी के रूप में जाना जाता है लेकिन दुनिया बर में लाखों लोगों को सस्ती और लागत कम लागत वाली जैंरिक दबायां भी आपूर्टी करने का कारे भारत करता है लेकिन उसके बावजूद पुद्भी जो है इतनी कम सीटे ये मैं समस्तों की इस पर पुने निर्णावना चीए भारतिय दवाश शेत्र की शमता को देखते हुए राष्ट्रिये महतु के संस्थान माने जाने वाले सातों संस्थानों में वर्तमान सीटे परियापत नहीं हैं इन संस्थानों में इन सी स्थापित के लिए मानकों को स्थापित किया जा सकता है ताकि यह सुनिश्युत हो सके कि प्रतेक नाइपर राष्ट्रिय महत्व के संस्थान के स्टेंडर्स को पूरा कर सके बोर्ड और बोर्ड अफ गर्णनस में हम अगर देखते हैं तो 1998 के एक्ट के अनुसार बियो जी की कुल संख्या 23 है केंदर सरकार द्वारा तयार संशोधन नाइपर में बियो जी की संख्या को 12 सदेश्यों तक युक्ति संगत बनाने का एक प्रयास किया गया है साथ ही 1998 के अदीनियम की धारा चार तीन एम के तहट ये कहा गया है कि तीन प्रख्याप सारजनिक व्यक्ति या सामाजिक कारे करता जिसमें एक अनुसुची जाती और अनुसुची जन जाती से होगा जिसे आगंतुक दुआरप पैनल में से नामित किया जाएगा जबकि अनुसुची जाती अनुसुची जन जाती समुदाए के ऐसे प्रतिनियत को दो जार के इस संशोदन बिल के अंदर से हटा दिया गया है इस तरह की चूक पर पुनर विचार किया जाना चाहिए और अनुसुची जाती, अनुसुची जन जाती के कम से कम एक व्यक्ति को Board of Governance में शामिल किया जाना चाहिए और इस उद्देश्य के लिए विधैक में उप्युक प्रावदान किया जाना चाहिए कि बले ही प्रस्तावित संख्या को बढ़ा कर तेरा ही क्यों न कर दिया जाए सामाजिक समावेश की द्रस्टी से कम से कम अनुसुची जाती और अनुसुची जन जाती समुदाय के किसी एक पब्लिक पर्सन या सोशल वर्कर को बियोजी में शामिल करना बहुत महत्पूर और संस्थान में निड़न लेने की प्रक्रिया में भी ऐसे समुदायों का समान प्रतिनिदित अत्यन्त महत्पूर है और इससे सामाजिक समावेश भी संभाव हो सकेगा बिल के अंतरगत सभी संस्थानों की गतिविदियों के बीच में समनवा स्थापित करने के लिए एक काउंसिल की स्थापना का प्रियास किया गया है जिससे फार्मासोटिकल एजूकेशन औरिशर्च का विकास तथा मानकों का रखरकाव सुनिशित हो बिल में प्रस्तावेकी काउंसिल के सदस्यों के रूप में तीन सदस्ये मेंबर और पार्लियामेंट को शामिल किया जाए परंतु काउंसिल में सदस्ये के रूप में वे सांसद जो नामित सदस्ये होंगे वो उन्हें medical या pharmaceutical शेत्र का पूर्ण अनुबव हो यह सुनिश्चित भी किया जाना चाहिए इस बिल में संशोदनों या उसके अंतरगत निर्धारित नियमों द्वारा अनिवारिये यहां किया जाना चाहिए डायरेक्टर्स की नियुक्ति के संबन में इस बिल में board of governance को यह अधिकार दिया गया कि भारत के राश्टपती की अनुबवती के पशात वे लोग जो है डायरेक्टर्स की नियुक्ति कर सकेंगे जबकि नाइपर का model Indian Institute of Technology IIT के आधार पर किया गया है ऐसे में इसके अंतरगत काउंसिल भारत के राश्टपती की मंजूरी के बाद ही डायरेक्टर्स की नियुक्ति करता है तो नाइपर्स में भी इसी तर्श पर जो है काउंसिल जो है उसको भारत के राश्पती अनुमती दे और उसके पशात इनकी न्यूक्ती काउंसिल द्वारा की जा सकती ऐसा मैं समस्ताओं की संशोधन होना चाहिए काउंसिल की स्थापना के तहट काउंसिल का सेवजन एवं बोर्ड ऑफ गवर्णस के सभी पद केंदर सरकार या केंदर से संबंदिती हैं राज्यों का कोई भी प्रतिमिलित जो है काउंसिल या बोर्ड ऑफ गवर्णस में कहीं भी शामिल नहीं किया गया है मैं समझता हूँ कि ऐसी परिस्तित्यों में राज्यों के लिए इन इंस्टिट्यूट्स दुआरा क्या कदम उठाय जा रहे हैं क्या कदम उनके पक्ष में है क्या कदम उनके प्रतीकूल है यह राज्यों के लिए जान पाना मैं समझता हूँ कि नामुम्किन सा थाबित होगा इसलिए ऐसे में आवश्यक है कि काउंसिल या गवर्नरिंग बॉडी में राज्यों का प्रतिनिदित भी केंदर सरकार को सुनिश्चित करना चाहिए जिसमें राज्य सरकार के प्रतिनिदियों के साथ साथ राज्य के विधायकों एवं अन्य जन प्रतिनिदियों को भी इसमें काउंसिल अब बॉड और गवर्नरिंस में शामिल किया जाना चाहिए यद्यपी साथ नाईपर प्रस्तावित किये गए थे लेकिन सिर्फ पंजाब इस्तित मोहाली नाईपर ही इस्थापित हुआ है जिसका की कैंपस बन करके पूरी तरीके से त्यार हो गया है वर्ष 2012 में तमिलनाडू में मदरई, राजस्थान में जालावार, महरास्ट में नागपूर, चतिसगड़ में नयाराइपूर और करनाटक में बैंगलोर में पाँच नाईपर बनाने का प्रस्ताव तब से लंबित है परंतु वित्र मंत्राले के अंतरगत, एक्स्पेंडिचर फाइनस कमेटी, एफसी ने नाईपर्स को इस्थाई केंपस बनाने के लिए अनूमदन प्रक्रियाओं में उलज़ा के रखावा है, जो सर्वता गलत है वर्ष 2015-16 के केंद्रिय बजट भाषण में चार राज्यों में नाईपर्स इस्थापित करने की घोशना की गई, जिसमें 36 गड़, राजस्थान, महराष्ट एवं तमिलनाडू राज्य शामिल है 26 मार्च 2018 में ई-fc ने चारो राज्यों में जो नफ प्रस्तावित नाईपर्स की इस्थापना की इस्थापना प्रस्ताव को बाद में स्थगित कर दिया कमेटी ने इस मामले को 2020 में पांच में वित आयोक की अवधी जो 2020-25 है उसके तहट समिक्षा के लिए जो है EFC ने अनुशनशा किये मानने उपसवापाती मौदे मेरा मानना है कि कोरोना महमारी के पश्चात अब देश को ये समझ लेना चाहिए कि मेडिकल फिल्ड में और रिसर्च के अंदर हमें अक्यंत आवशकता है कि देश इसमें उतकर्ष्ट कार्ये करें और ऐसी इस्तीती के अंदर देश के वित बजट को भी इस शेत्र के अंदर पूरी तरीके से सही रूप में उप्योग में लाया जाना चाहिए ताकि ऐसी विक्ट परिस्तितियों में देश जो है ऐसे ऐसे हमारी जैसी चीजों से ऐसी परिस्तितियों से डट करके मुकाबला कर सके लड़ने में शक्षम हो सके मदोरी नाइपर में शुरू में वर्ष 2011 में स्विक्रोथ वा था जो तमिल नाडू राज्ये सरकार ने इसकी स्थापना ही तो 116 करोड एक्षम की भूमी भी आवंटित कर दी थी और इसके तहट इंफ्रास्ट्रक्शर डवलप्मेंट के लिए 1100 करोड रुपे का प्रस्ता भी वित्मंत्राले को प्रस्तुत कर दिया था लेकिन पिछले आट वर्षों से इस बरखास प्रोजेक्ट पर किसी तरह की प्रोग्रेस आस तक नहीं हुई है आट वर्षों से य यह जो घोशना है यह भी जुमला मात्र साबित होगी केंदर सरकार विचार कर यह शुनिश्शित करें कि जिस प्रकार देश के हर राज्य में मैडिकल कॉलेज और एमस इस्थापित हो हैं उसी तरीके से देश के हर राज्य में भी इस तरह के इंटरनेशनल इंसिट्यूट और फार्मासिटिकल एज्यूकेशन और रिसर्च इस्थापित हो ताकि राज्यों को सीधे तोर पर उसका लाब प्राप्त हो सके जब हम स्वास्त संबंतित शेत्र की बात करते हैं तो स्वास्त के शेत्र में राजस्तान के मुख्यमंत्री शिरिया शोग गलोजी अत्तन थ शवधन शील है और ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अगर राजस्तान में जो है नाइपर की स्थापना की हम पहल करेंगे और मुख्यमंत्री से निवधन करेंगे तो निशित रूप से वो बिना हिच्चाए एक शण गवाई बिना नेशनल इंस्टिट्यूट स्थाप पती मोदे मैं आपके माध्यम से अनुरोद करना चाहता हूं कि नेशनल इंस्टिट्यूट आफ फार्मासुटिकल एज्यूकेशन रिसर्च की अन्य राजजियों में भी स्थापना की शुरूआत अगर करें तो शुरूआत राजस्तान से करें एमर्म राजस्तान में भी अती पिछडे जो जिले हैं सिरोई पाली उन्हें उनका चैन किया जाना चाहिए ताकि वहाँ पे विकास के साथ साथ रोजगार का नफ्स रिजन भी हो सके जो उस शित्र की दरकार भी है हम जब बात करते हैं काउंसिल की बैटकों की प्रस्तावित बिल में कहा गया कि काउंसिल की बैटक साल में कम से कम एक बार होनी चाहिए काउंसिल सभी नाइपर्स के बीच में समनवे के लिए शिर्ष निकाय है और ऐसी स्थिति में प्रभावी समनवे बनाने के लिए और नाइपर्स अदिनियम के तहट संस्थानों के बीच में ग्यान को साजा करने के लिए और उसे बढ़ावा देने के लिए काउंसिल को वर्ष में एक से अधिकवार बैठना चाहिए अत्या ये आवशक है कि इस प्रावधान में संशोधन कर हर वर्ष कम से कम छे महीने में एक बार कॉंसिल की बैठक वर्ष में होनी आवशक करनी चाहिए ऐसा मेरा मनना है जब हम बात करते हैं निदेशकों और अन्य निकाय सदस्यों के इंटर नाइपर्स इस्थाना अंतरन की तो मैं समस्ता हूँ कि नाइपर संशोधन विधयक 2021 में निदेशकों और संकाय सदस्यों के अंतर नाइपर स्थाना अंतरण के संबंद में कोई प्रावधान नहीं दिया गया है निदेशकों और संकाय सदस्यों के अंतर नाइपर इस्थाना अंतरन से विबिन नाइपर्स के बीच में संपर्क बढ़ेगा और नाइपर्स की प्रशाशनिक और शैक्षनिक दक्षिता को दूसरे में इस्थाना अंतरित करने में मदद भी मिलेगी और इसके तरित समयबत इस्तानांतर और संकायों के आदान पदान से नाइपर के संकायों और निदेशकों के बीच की आपसी साजाकरन और सीखने की शमता को भी निश्चित रूप से मदद मिलेगी धारा 33-A का जो संभिलन के में बात करते हैं संशोदन विदे की धारा 33-A में का गया कि एक संस्थान अदीनियन के कुशल प्रशाशन के लिए केंदर सरकार द्वारा समय समय पर जारी किये गए निदेशों का पालन करने के लिए बात दे होगी ऐसे में इस प्रावधान से संस्थानों को स्वायत कामकाज का उलंगन भी देखने को मिल सकता है इसलिए सरकार को उन शेत्रों को पश्ट रूप से परिभाशित किया जाना चाहिए कि वह किस शेत्र में निदेश देगी और किस शेत्र के अंदर हश्टशिप नहीं करेगी ये शुनी सित किया जाना आवशक है ताकि संस्थाओं की स्वायतता की स्तिती जस की तस रह सके और ये उच्छ संस्थान को देश में शिक्षा और अनुस्दान के विकास के लिए नीतियां बनाने और प्रभावी प्रशाशन चलाने के लिए स्वतंतर रूप से कारे कर सकें मैं इस संबंद में ये भी कहना चाहूँगा इन सुझावों के साथ साथ शिक्षा एक पंक्ती में पढ़ना चाहूँगा शिक्षा को अंदविश्वाश ग्रणा और हिंसा से मुक्त और राष्ट्रिय सामाजिक और धार्मिक एक्ता को मजबूत करने के लिए एक महत्पूर्ण वहिकल बनना चाहिए ये पंक्तियां ये शब्द 2014 के संसदिय चुनाव के लिए भाजपा के घोशना पत्र में शामिल थे अब साथ साल बाद ऐसा लगता है कि या तो इन शब्दों का भाजपा के शब्द कोश के अंदर एक अलग ही अर्थ है या ये सब भी बाकी की तरह अब जुमले थे मदरास और भी एचिव बनारस पर सत्तावादी हमले होते रहे हैं जिनका उद्देशे लोग तांत्रिक संस्क्रती को नश्ट करना मात्र है और असंतोश की हर अवाज को कुचलना जो है वो इसका उद्देश्य है जब हम शिक्षाक्षेत्र में NDA सरकार के साथ परशों की उपलब्द्या तलास करने की बात सोचते हैं तो NDA सरकार की कारेशेली लोगतंतर पर हमला मात्र थाबित होती है भाजपा के नेत्रत्यों वाली केंद्र सरकार ने शिक्षा के विवेसाई करण केंद्रे करण और संप्रदाई करण की नीतियों का आक्रमक रूप से अनुसरन किया है यह पिछली UPA सरकार की नव उदारवाती शैक्षिक नीतियों को समाप्त कर रहा है जो सरवथा गलत है और जिसका उद्देश शिफ शिक्षा के शेत को नियंतरन मुक्त करना और निजी पुंजी के लिए अधिक्तम लाब के रास्ते बढ़ाना मात्र है मानने सभापती मोदे में आपके माध्यम से सदन का ध्यान इस और अकरशित करना चाहूंगा कि एंडिये सरकार ने फंड में कटोती कर विश्विद्यालों में शोद के मूल सिधानतों को पूरी तरीके से खत्म कर दिया है UGC गजट नोटिफिकेशन 2015 के बाद JNU और अन्य विश्विद्यालों में सीट कटोती के मामले में अनुसंदान को गंभीर रूप से प्रभावित किया है या अनुसंदान में अफसरों को कम करने के लिए एक स्पष्ट रणन नीती है एक अच्छी तरह से आप सुनिये तो सब समझ में आएगा एक अनुसंदान में अफसरों को कम करने के लिए स्पष्ट रणन नीती है ये अच्छी तरह से इस्तापित है कि विश्विद्यालों में बड़ी संख्या में फैकल्टी की कमी है जिसे की पूरा किया जाना चाहिए अब भी पद खाली पड़े हैं जो अनुसंदान के अफसरों को कम करता है सबापती मौदे देश में आज के हालात को ये चार पंक्तियां क्या खूब दर्शाती है लिसन टू मी क्या बोल रहे हैं समझ में आएगा राजा बोला राथ है रानी बोली राथ है मंत्री बोला राथ है संत्री बोला राथ है ये सुबह सुबह की बात है ये आज के हालात दर्शाते हैं ये पंक्तिया देश की परिश्टितियों को इसलिए सभापती मोदे मैं आपके माद्यम से केंदर सरकार से अनुरोद करना चाहूँगा कि कम से कम सदन में जब बिल पेश हो तो विपर्ष्ट के सुझाओं को भी ध्यान में रखना चाहिए और इसी बात के साथ अपनी बात को समाप्त करने से पहले पुन्हे मैं रिवेदन करना चाहूँगा कि हमारे जो बारा सांसद जिनने सस्पेंट किया गया उन्हें रिवोक करने का आपकारे करें बहुत बहुत धन्यवाद चेहन प्रफसर राम गोपाली अद्व जी